नॉर्थ वेस्टन रेलवेए एंपलाईज यूनियन की तीन ब्रांच की महिलाओं ने मनाया पागोच्छाव। कैरिज केंटीन के एक्ता हॉल में गीत संगीत के साथ पूलों सिखेली हो ली। मोहन वाच एंड मॉबाई अज में शहर में चार करतिष्ठान, आपकी अपनी मोबाईल की दुकान जहां आपको मिलेंगे हर ब्रैंड के लेटेस्ट मोबाईल और असेसरीज वो भी सबसे कम और किफायती दरूपर मोहन वाच एंड मॉबाईल कजरी रोड, नसीराबाद रोड, वैशाली नगर और स्टेशन रोड अजमेर नौर्थ वैस्टन रेलवे एंप्लाईज यूनियन की ब्रांच कैरीज, लोको वे एलेक्ट्रिकल शाखाओं की महिलाओं ने सहीं ग्रूप से शुकरवार को कैरीज कैंटीन के एक्ताहौल में फाग मौसवव और होली का पर मनाया इस मौके पर यूनियन से संबंदित सभी महिलाओं ने भोजन अवकाश के दौरान एकताहौल में गीत, संगीत और नरत्त के बीच रंग उमंग के पर्व होली को फूलों के साथ खेलते हुए मनाया यूनियन के महेंदर सिंग उधारा ने बताया कि कोविट-19 के नियमों की पालना करते हुए महिला है होली फाग उत्सब में शामिल हुई है कोरोना के बढ़ते संकरमन को देखते हुए बड़े स्तर पर महसव का आयोजन नहीं किया गया है नहीं रंगों का इस्तमाल किया गया है सिर्फ फूलों से ही होली खेली गई है इस मौके पर NWREU के कारिकारी अध्यक्ष अरुन कुप्ता साइथ यूनियन के पतादिकारी भी मौजुद रहे आज यहां पर NWREU ब्रांच केरीज और इलेक्ट्रिकल और लोको तीनों ब्रांचों के कारखाना शाखा के महिलाओं का फाग महोसव का आयोजन किया जा रहा है आज लंच अवर्स में केरीज केंटिन में यह कारेकरम आयोजित किया जा रहा है इसमें सभी महिलाएं डिवीजन की लोकों की केरीज की इलेक्ट्रिकल की सभी महिलाएं हैं और हमारे बीच में हमारे कारेकारी अध्यक सेन ड़वू आर यू अर नुट्टाजी भी मौजूद है होली एक सामाजिक सोरार पैदा करने के लिए हर वर्ष की बांती यूनियन आयोजिन करती रही है आज भी इसका आयोजिन किया जा रहा है आज यांबर महिलाएं गुलाबों की पंखुडियों और गुलाल से होली खेलने का काम करेगी शुरुआत अभी हम जो केरीज के और एलेक्ट्रिकल के लोकों के और ड्वीजन के साथी हैं अब यह समलोग ज्यादा दे रायान ही रुकेंगे उसके बाद महिलाओं का ही कारेकरम है यह महिलाएं इसमें बाद में अच्छा क्या संदेश देदेऊ कि जैसे के पानी से होली खेलने का आयोजन किया जा रहा है इसमें गुलाब की पंखुडियां ही मेन हैं उलों से खेलने का उलाल से नहीं खेलने के लिए ही का गया है नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर सुरेश जैसिंगानी कंसल्डेंट फिजीशन शुभाम होस्पिटल वेशानलगर से बात कर रहा हूं दोस्तों 96 में जेलन मेडिकल कॉलेज से मडी करने के बाद मैंने अपने यह संस्तान प्रावब किया था तब से विगत 25 सालों से हम लोग लगाता जनता की सेवा कर रहे हैं हमारे आन्य बीमारियों के अतरिक्त डायबिटीज थाराइड और गठिया रोग की विशेश जाच और परामश की सुविधा अपलब दे अगर आप इन किसी भी बीमारियों से ग्रसित हैं ता आप हमसे परामश ले सकते हैं दन्यवाद